Hello everyone, wishing you a very happy Republic Day. तो आज हमारे साथ है class 8 का chapter algebraic expression and identities. तो गाइज ये वीडियो देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आपको कोई और वीडियो देखने की बिल्कुल जरूरत नहीं पड़ेगी। तो गाइज चलिए इस चैप्टर को समझना शुरू करते हैं। तो गाइज इस चैप्टर का नाम है Algebraic Expression. तो क्या होता है ये? तो गाइज इसके जो डिफाइन में ये लिखा हुआ है कि algebraic expression is a combination of variables, constants connected by operators. तो गाइस अब ये Variables क्या होता है, कांस्टेंट क्या होता है और ये ऑपरेटर्स क्या होता है? तो गाइस Variables वो नंबर्स होते हैं या वो लेटर्स होते हैं जिनकी वैल्यू फिक्स नहीं होती। तो गाइस सपोज मैं अगर आपसे बोलूं a plus five equals to six और यहाँ पे a plus two equals to six, तो गाइस यहाँ पे क्या होगा, a equals to six से यहाँ पे 5 माइनस में आ जाएगा, तो यहाँ पे a की वैल्यू क्या आ गई, 1, और अब यहाँ पे क्या आ जाएगी, 4। तो गाइस अब यहाँ पे एक जगह a की वैल्यू 1 आ रही है और यहाँ पे 4 आ रही है, तो क्या मैंने रॉन्ग सॉल्व करा है या फिर ये रॉन्ग सॉल्व करा है? तो गाइस इनमें से कोई भी रॉन्ग नहीं है, ये भी सही है और ये भी सही है। कैसे? तो गाइस क्योंकि ये वेरिएबल है, इसकी वैल्यू फिक्स्ड नहीं है। तो गाइस जो अल्फाबेटिकल लेटर होते हैं वो ज्यादातर Variables होते हैं। अब गाइस ये कांस्टेंट क्या होते हैं? अब यहाँ पे ये 5 है, इसकी वैल्यू फिक्स्ड है, इसका मतलब 5 ही होगा। अब चाहे मैं यहाँ खड़े होकर बात करूं या फिर यहाँ पे, इसका मीनिंग 5 ही रहेगा, इसकी वैल्यू 5 ही रहेगी, तो इसलिए ये कांस्टेंट है। अब गाइस ये Operator क्या होते हैं? तो गाइस ऑपरेटर्स वो सिंबल होते हैं जिन्हें हम यूज करते हैं कैलकुलेशन के लिए, जैसे कि plus, minus, multiplication, division, etcetera etcetera. तो गाइस यहाँ पे ये प्लस क्या है, Operator, यहाँ पे भी ये प्लस क्या है, Operator. तो गाइस जैसे कि मैंने पहले कहा था, variable constant connected by operator is called algebraic expression. तो गाइस अब ये जो है ये एक Algebraic Expression है। तो गाइस अब हम एक, एक बार इन सब की डिफाइन देख लेते हैं। तो इन सब की डिफाइन है ये। तो गाइस ये सब इनकी डेफिनेशन है। तो अब, अब, अब हम इनको एक एक करके समझेंगे। तो गाइस वेरिएबल में क्या लिखा हुआ है? A symbol और letter that may take one और मोर देन वन वैल्यू। एक सिंबल या फिर कोई लेटर जिसकी एक या फिर एक से ज्यादा वैल्यू हो सकती है। सपोज ए है, मैंने आपको पहले भी समझाया था, ए प्लस टू है और वन है, तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पे one minus two minus one आ गई। और यहाँ पे मैं अगर इसको a minus two equals to one कर दूंगी तो यहाँ पे वन प्लस टू हो जाएगा, तो ए की वैल्यू क्या आ जाएगी थ्री। तो इसकी दो वैल्यूज हो गई, बट सिर्फ दो नहीं, इसकी कितनी भी वैल्यू हो सकती हैं। तो वो सिंबल या लेटर जिसकी एक से ज्यादा वैल्यू होती है उसको हम कहते हैं वेरिएबल। तो अब हम बात करते हैं कांस्टेंट की। A number that has a fixed value, वो नंबर जिसकी वैल्यू फिक्स होती है, जैसे कि टू हो गया, वन हो गया, थ्री हो गया, माइनस वन हो गया। चाहे मैं यहाँ खड़े होकर देखूं या वहां जाकर देखूं, कहीं भी जाकर देखूं, इसकी वैल्यू टू ही रहेगी, इसकी वैल्यू वन ही रहेगी, इसकी वैल्यू थ्री ही रहेगी। तो ऐसे नंबर को हम लोग कहते हैं कांस्टेंट। अब हम बात करते हैं algebraic expression की। A combination of constants and variables connected by operators plus, minus, divide, multiplication is called algebraic expression. तो गाइस कांस्टेंट, वेरिएबल जिनको हम लोग Operator के संग ऐड कर रहे हैं, मतलब सिंपल समझते हैं, ऐसे एक्सप्रेशन जिसमें वेरिएबल हो, कांस्टेंट हो और उसे हम लोग ज्वाइन कर रहे हैं, कनेक्ट कर रहे हैं Operator से, प्लस से, माइनस से, मल्टीप्लाई से, डिवाइड से, उसे हम कहते हैं algebraic expression. जैसे कि ये है a minus two equals to one, तो यहाँ पे a वेरिएबल आ गया, यहाँ पर ये टू कांस्टेंट आ गया और यहाँ पर ये माइनस Operator आ गया। तो गाइस अब ये क्या हो गई, एक algebraic expression. तो गाइस अगर आपको अब ये सब कुछ समझ में आ गया तो अब हम आगे की बात कर लेते हैं, जैसे कि Terms है, अभी Coefficient है और टाइप्स ऑफ algebraic expression भी है। जल्दी से इसको इरेज कर देती हूँ। तो गाइस अब हम लोग बात करते हैं Coefficient की। Coefficient, तो गाइस इसकी हम बात करते हैं। तो गाइस अ नंबर और symbol that multiplies a variable in the expression is called the coefficient. अब इसको समझते हैं। तो गाइस सपोज जिस टर्म के अंदर एक वेरिएबल है और एक कांस्टेंट है, सपोज टू हो गया कांस्टेंट और ये हो गया वेरिएबल। अब इसमें जो न्यूमेरिकल वैल्यू होगी या फिर जो नंबर होगा हम उसे कहते हैं Coefficient.
तो गाइस अब ये 2 जो है ये कांस्टेंट क्यों नहीं है, ये Coefficient क्यों है? क्योंकि इसके साथ ये वेरिएबल आ रहा है। अगर सपोज x की वैल्यू 2 हो जाएगी तो इसका मतलब क्या हो गया 4। अगर इस x की वैल्यू 3 हो जाएगी इसका मतलब क्या हो गया 6। तो इसलिए यहाँ पर जो 2 है ये Coefficient है। एक बार और समझते हैं, ऐसी टर्म जिसमें एक कांस्टेंट है और एक वेरिएबल है तो उसमें जो न्यूमेरिकल वैल्यू होती है या फिर जो नंबर होता है हम उसे कहते हैं Coefficient. तो अब हम बात करते हैं Terms की। अब ये Terms क्या होता है? तो गाइस algebraic expression का वो एक पार्ट जो ज्वाइन हो रहा है प्लस या माइनस से, उसे हम लोग कहते हैं टर्म। तो गाइस सपोज ये है two x plus three plus five y, तो गाइस ये प्लस से ज्वाइन हो रहा है, प्लस से। तो गाइस हाँ एक और बात, जो प्लस और माइनस ज्वाइन होना चाहिए ना कि मल्टीप्लाई और डिवीजन से, तब वो टर्म नहीं होगी। सिर्फ अगर वो प्लस या माइनस ज्वाइन होगी तभी हम उसे टर्म कहेंगे। तो गाइस देखिए यहाँ पर ये, ये एक टर्म हो गई, ये एक टर्म हो गई, ये एक टर्म हो गई। अब ये पूरी क्या है, एक algebraic expression. तो गाइस आप देख सकते हैं टर्म क्या होती है, algebraic expression का वो एक पार्ट जो ज्वाइन हो प्लस से या फिर माइनस से। तो यहाँ पर प्लस आ गया तो ये एक टर्म हो गई और ये एक टर्म हो गई और ये और एक टर्म हो गई। अगर सपोज सिर्फ ये होता two x multiply by five, तो गाइज ये पूरी एक टर्म है, ये टर्म नहीं है और ये टर्म नहीं है, ये पूरी एक टर्म है बिकॉज ये ज्वाइन हो रही है मल्टीप्लाई से। तो इसको रेज कर लेते हैं। तो गाइस अब तक हमने जो भी समझा हम उनको एक साथ समझते हैं एक बार। यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं two x plus five y plus three plus two x, कुछ भी ले लेते हैं। तो गाइस ये सबसे पहले हम देखते हैं इसमें वेरिएबल कहाँ है, कांस्टेंट कहाँ है, Coefficient क्या है, Operator क्या है। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं ये पहला ये क्या है, ये एक टर्म है, इसके अंदर ये x क्या है, वेरिएबल, और ये 2 क्या है, ये इसके साथ आए तो क्या हो गया, ये Coefficient. अब यहाँ पे ये y क्या है, वेरिएबल, और ये 5 क्या है, Coefficient.
और ये प्लस, ये वाला प्लस, ये वाला प्लस, ये सारे क्या हैं? ऑपरेटर्स। और गाइस अब ये थ्री क्या है? कांस्टेंट ऑफ ए Coefficient. क्या है गाइस ये? तो थ्री है कांस्टेंट। अब ये कांस्टेंट क्यों है? बिकॉज इसके साथ कोई वेरिएबल नहीं है, वो सिर्फ अकेला है, तो इसलिए वो कांस्टेंट हो गया। अब यहाँ पे ये टू एक्स है तो सेम ये टू हो गया वेरिएबल और ये एक्स हो गया, ओ सॉरी माय मिस्टेक, ये एक्स हो गया वेरिएबल और ये टू हो गया Coefficient. और गाइस ये पूरा क्या हो गया? ये पूरा एक है algebraic expression. तो गाइस अब शायद ये आपको समझ में आ गया होगा, आपके सारे डाउट्स इसके बारे में क्लियर हो गए होंगे कि Coefficient क्या होता है, वेरिएबल क्या होता है, Operator क्या होता है, algebraic expression क्या होती है। तो गाइस चलिए आपसे एक क्वेश्चन पूछती हूँ, इसके अंदर कितनी Terms हैं? ये काउंट करते हैं हम एक बार। ये वन टर्म हो गई, ये टू टर्म हो गई, ये थ्री टर्म हो गई और ये इसके अंदर कितनी Terms हैं? फोर। तो गाइस अब ये अच्छे से हो चुका है एक्सप्लेन। अब हम आगे की बात करते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। तो गाइस ये क्या है? वैसे तो ये थोड़ा मुझको देखने पाई लग रहा है। इसकी वैल्यू क्या होती है गाइस? Twenty two upon seven. अगर हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे उसकी वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर आ जाएगी और भी आगे बहुत कुछ होता है। तो गाइस अब ये पाई से है क्या? ये कांस्टेंट है या वेरिएबल है? अब गाइस देखिए मैंने आपको क्या समझाया था, वेरिएबल में क्या होता है? लेटर होता है, तो ये लेटर भी है। बट गाइस इसकी वैल्यू तो अननोन होती है, बट इसकी वैल्यू यहाँ पर फिक्स है, तो मतलब ये वेरिएबल तो नहीं है। अब कांस्टेंट में क्या होता है? वो एक नंबर होता है, बट ये तो एक सिंबल है, मतलब ये कांस्टेंट भी नहीं है, फिर ये है क्या? तो गाइस ये है लिटरल, या फिर इसको बोल सकते हैं Literal number. कैसे? तो गाइस वो वेरिएबल्स जिसकी वैल्यू फिक्स्ड होती है हम उसको कहते हैं लिटरल, Literal number बोल सकते हैं, Literal numbers. और गाइस ये एक सिंबल और लेटर हो सकता है। तो गाइस ये होता क्या है? वो वेरिएबल मतलब वो सिंबल या फिर लेटर जिसकी वैल्यू फिक्स्ड होती है उसे हम कहते हैं Literal number. सपोज अगर आपको मैं क्वेश्चन दे रही हूँ कि अगर आपको इसको सिंप्लीफाई करना है, एक्सप्रेशन कुछ ऐसी है, two x plus three y plus five. यहाँ मैं आपको x और y की वैल्यू दे देती हूँ, x equals to two and y equals to five. तो गाइज इस क्वेश्चन में, सिर्फ इस क्वेश्चन में ये जो x और y है ये क्या है? ये वेरिएबल नहीं है, ये है Literal numbers। ये x और y सिर्फ अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन, सिर्फ इस क्वेश्चन के लिए ये Literal number है, ये वेरिएबल नहीं है क्योंकि इसकी वैल्यू दी गई है। अब दिया हुआ यहाँ पर तो हम इसकी वैल्यू खुद तो नहीं रख सकते, चेंज नहीं कर सकते, तो इसलिए इसकी वैल्यू यहाँ पर फिक्स्ड है, तो ये है Literal number। तो गाइस अब तक हमने जो भी पढ़ा एक बार हम उसे रिवाइज कर लेते हैं। हमने सबसे पहले क्या पढ़ा था? वेरिएबल। तो गाइस मैं आपको इसका एक बार समझाती हूँ मीनिंग इसके वर्ड से। तो गाइस वेरिएबल, जो वेरी, जिसको मतलब जो एबल है उसको चेंज करने के लिए, फ्री टू वेरी, जिसको हम चेंज कर सकते हैं। क्या मतलब होता है वेरी का? Change, free to change, free to vary. तो अब इसका मतलब आई थिंक आप समझ गए होंगे, जिसकी वैल्यू हम चेंज कर सकते हैं, बट जिसकी वैल्यू चेंज हो सकती है, जो चेंज होने के लिए फ्री है। तो आई थिंक अब आप समझ गए होंगे वेरिएबल्स को। अब हमने क्या पढ़ा था उसके बाद? कांस्टेंट, जिसकी वैल्यू फिक्स्ड होती है, फिक्स है मतलब उसमें कोई चेंज नहीं हो सकता, वो फिक्स्ड वैल्यू है बिल्कुल। हमने उसके बाद क्या पढ़ा था? ऑपरेटर्स। क्या होते हैं ऑपरेटर्स? सिंबल होते हैं जिन्हें हम यूज करते हैं मैथमेटिकल कैलकुलेशंस के लिए। और क्या होती हैं operators? Plus, minus, multiplication, division, ये सारे क्या होते हैं? ऑपरेटर्स। उसके हमने क्या पढ़ा था? Algebraic expression. तो वो क्या था? जिसमें एक वेरिएबल हो या फिर एक से ज्यादा भी हो सकता है, जिसमें वेरिएबल हो, कांस्टेंट हो और वो कनेक्ट या फिर ज्वाइन हो ऑपरेटर से, उसे हम क्या कहते हैं? Algebraic expression. हमने उसके बाद क्या पढ़ा था? Coefficient, मतलब जो नंबर वेरिएबल के साथ में हो, चाहे वो उससे मल्टीप्लाई हो रहा हो या डिवाइड हो रहा हो, उसे हम क्या कहते हैं? Coefficient, बट वो नंबर। ओके, उसके बाद हमने क्या पढ़ा था? टर्म। Algebraic expression का वो एक पार्ट जो ज्वाइन हो रहा है प्लस या माइनस से, उसे हम लोग कहते हैं Terms. उसके बाद हमने क्या पढ़ा था? Literal numbers. ऐसे वेरिएबल्स जिसकी वैल्यू फिक्स्ड होती है उसे हम कहते हैं Literal numbers। तो आई थिंक आपको सबको समझ में आ गया होगा। और बाकी के जो चैप्टर के टॉपिक्स हैं जैसे कि types of algebraic expression, like terms, unlike terms, ये सब कुछ हम इसके बारे में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक द वीडियो, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर देना, और हमारी नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए ताकि हमारी हर एक वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching.